हेलो दोस्तों, Today's Food में आपका स्वागत है। मैं लेकर आई हूँ बेहद टेस्टी, बेहद डिलीशियस lauki ki sabji. यकीन मानिए, आप इस तरीके से lauki ki sabji बनाएंगे ना तो आपके बच्चे चाट चाट कर खाएंगे। इस तरीके से lauki ki sabji आपने आज तक कभी नहीं खाई होगी। एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा। आइए हम अपनी recipe शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है लौकी। यहाँ पर मैंने बिल्कुल मुलायम और बी बिना बीज वाली लौकी का इस्तेमाल किया है। और फिर मैंने लौकी को छील लिया है अच्छे से। इसके छिलके को पूरी तरह से अच्छे से निकाल दूंगी। फिर इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। मेरी लौकी बड़ी थी तो मैंने यहाँ पर आधी लौकी का इस्तेमाल किया है चार लोगों के लिए। आप अगर आपके यहाँ ज़्यादा लोग हैं तो आप उसको पूरी लौकी का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर मैंने अपनी लौकी को मिक्सी में डालकर इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। ये देखिए, ये हमारी लौकी बिल्कुल पिसकर तैयार हो गई है। अब मैंने इसमें डाला दो चम्मच दही, ये देखिए, और तीन चार चम्मच मैंने इसमें चावल का आटा डाला है। और फिर इन सबको अच्छे से पीस लिया और ये देखिए, ये हमारा बिल्कुल टेक्सचर तैयार हो गया है। अब हम एक प्लेट में ऑयल को अच्छे से लगा लेंगे और फिर उस बैटर को उसमें अच्छे से फैला देंगे। ये देखिए, जैसे मैं फैला रही हूँ, बिल्कुल आपको ऐसे ही फैला देना है। अपने बैटर को पूरा इस प्लेट में अच्छे से फैला देना है। प्लेट हमारी खूब अच्छी सी ग्रीस की हुई होगी। और हाँ, को जब मैंने पीसा था तो उसमें मैंने बिल्कुल पानी नहीं डाला था, लौकी को उसी के पानी में ही पीसा था। ये याद रखिएगा, इसमें पानी बिल्कुल मत डालिएगा। और मैंने हल्का सा ऊपर से भी ऑयल को ग्रीस कर दिया है। कटोरी में मैंने दो प्याज कटे हुए, दो टमाटर बड़े और अदरक, लहसुन सात आठ कलियाँ, एक टुकड़ा अदरक का और चार पांच लाल मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च, जायफल, जावित्री, ये सब मैंने डाल ली है इसी में। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें मैं थोड़ा सा पानी डालूंगी, एक ग्लास के आसपास पानी डालूंगी। और वो जो कटोरी थी उसमें मैंने जो सामान रखा था उसको बीच में इस तरीके से रख दूंगी और फिर उसमें थोड़ा सा पानी और डालूंगी। और जो प्लेट में मैंने सारा वो अपना जो बैटर फैला रखा था लौकी वाला, उसे रख दूंगी और इसको ढक दूंगी। इसे मैं पंद्रह से बीस मिनट तक इसी तरह पकाऊंगी। और ये देखिए मेरे टमाटर और ये देखिए प्याज बिल्कुल पक गए हैं। ये देखिए मेरा बैटर भी बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डाला मैंने सरसों का तेल और थोड़ा सा जीरा। जब हमारा जीरा अच्छे से कड़कने लगेगा तो मैं उसमें डालूंगी कश्मीरी लाल मिर्च। हमारी मिर्च अच्छे से हो जाएगी तो जो टमाटर, लहसुन, अदरक, हरी लाल मिर्च, इन सब का जो बैटर मैंने उबाला था उन सबको पेस्ट बनाकर इसमें डाल दूँगी और फिर इस पर डालूँगी थोड़ा सा मसाला, हल्दी पाउडर, सब्जी मसाला पाउडर, धनिया पाउडर और इन सबको खूब अच्छे से पकाऊँगी जब तक कि हमारा मसाला अच्छे से ऑयल ना छोड़ने लगे। देखिए इसी तरह से चलाते हुए हमें अच्छे से पका लेना है। ये देखिए जब हमारा मसाला थोड़ा पकने लगा तो मैंने इसमें डाला गरम मसाला और गरम मसाला डालकर भी हमें मसाले को थोड़ी देर और भूनना है। और ये देखिए मैंने इसे चलाते हुए अब मैं इसमें थोड़ा सा क्रीम डालूँगी। ये देखिए, और इसे भी चलाऊँगी खूब अच्छे से। क्रीम क्रीम हमारा रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए क्योंकि अगर वो ठंडी होगी तो फट भी सकती है। और फिर मैंने मसाले को थोड़ी देर ढक दिया। अब इधर मैं अपने जो बैटर मैंने स्टीम किया था लौकी वाला, उसको मैं छोटे-छोटे पीसेस में काट लूँगी, जैसे पनीर के पीसेस छोटे-छोटे कटते हैं उस तरीके से। देखिए जैसे मैं कट कर रही हूँ, ये देखिए सारे सब तरफ से मैंने इसे अच्छे से कट कर दिया। और ये देखिए मैं इसे आपको दिखा भी रही हूँ कितना सॉफ्ट, कितना स्पंजी बना है, बिल्कुल पनीर की तरह ही लग रहा है। आपके बच्चे जान ही नहीं पाएंगे कि ये लौकी है। और ये देखिए ये हमारा मसाला बिल्कुल तैयार है गया है। ये देखिए एकदम से इसमें ऑयल ऑयल सब इसने छोड़ दिया है, बहुत ही अच्छा हो गया है। अब मुझे इसे ग्रेवी के हिसाब से इसमें थोड़ा सा पानी डालना है, तो मैंने यहाँ पर एक गिलास के लगभग पानी डाला है। और अगर आपको और पतली ग्रेवी करनी है तो आप और पतली कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए थोड़ी सी थिक ग्रेवी अच्छी लगती है। और अब हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार और इसे थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। जब इसमें अच्छा सा बॉयल आने लगेगा, ये देखिए जैसे आ रहा है इसमें खूब अच्छे से हमारा ग्रेवी है वो पक गई है। ये देखिए अब हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। इसे भी हम अच्छे से चला देंगे। और अब हम अपने जो लौकी के टुकड़े मैंने इसमें स्टीम किए थे वो डाल दूंगी। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए अच्छे से इन्हें हम डाल देंगे, सारे एक साथ डाल देंगे। और इन्हें हम बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे, सिर्फ एक अच्छा सा उबाल आ जाएगा। कि ये ऑलरेडी पहले से ही बहुत सॉफ्ट हैं तो इन्हें हम धीरे-धीरे हाथ से ही चलाएंगे। ये देखिए, और बस अब हम इसे थोड़ी देर के लिए ढक देंगे ताकि ये अच्छे से एक बार उबल जाए। और ये देखिए इसमें अच्छे से उबाल आ गया है। ये देखिए हमारी सब्जी देखने में लग रही है ना बिल्कुल यमी। ये देखिए बिल्कुल कोई कहेगा कि ये lauki ki sabzi है, इतनी टेस्टी, इतनी डिलीशियस। और इसे हरे धनिए से गार्निश कर देंगे। लीजिए हमारी चटपटी डिलीशियस lauki ki sabzi बिल्कुल बनकर तैयार है। आप इसे बच्चों को, बड़ों को, अपने रिश्तेदारों को, किसी को भी खिलाएंगे ना, कोई जान ही नहीं पाएगा कि ये lauki ki sabzi है। बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी होती है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। lauki ki sabzi आपके बच्चे उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप लोगों के लिए इसी तरह की अच्छी-अच्छी सब्जियां लाती रहूँगी। तो तब तक के लिए आप लोगों को धन्यवाद। आप लोगों को मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।